हेलो गाइज विल्कम बैक तो बीदाट अपर और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं देखो गयार आप सबको पता है कि जो एक्जाम होगा वह एमसी कुछ जाएंगे और एमसी क्यू जादा से जादा उसमें नंबर लाने का क्या तरीका होता है क्या में क्य हैं यसे हमको जादा से जादा मञ California क्यम क्या हमें इससे झादा नंबर स्कूर कर यहीं कि आपके बस चार प्शन होते हैं उसमें से आपको आपको बढेंते एक नहीं अंसर होगा तो जो आपको पहले आते आपे उसको क्विजिब कर लेना है बट जो आपको नहीं आता ना आपको वह छोड़ना नहीं है क्योंकि आपकी MQ कुछ स्टाइब की है कि इसमें नेगटिव मार्किंग नहीं होगी तो आपको पेपर में कोई भी MQ छोड़ कर नहीं होगी सारे सॉल्फ करने हैं एंड सबसे इंपॉर्टन चीज में नॉट जो चीजे नॉट इनकरेक्ट करेक्ट यह सो चीजे होती है इसको बड़े ध्यान से पढ़ना क्योंकि जब बच्चे इसको भूल जाते हैं और मतलब पढ़ लेते तो हम लोग फ्लो फ्लो में पढ़ रहे होत क्योंकि कई बार कुछ similar similar हो सकते की प्लूरल सिंग्णलर की चोटी मोटी होती है उवह भी कर सकते हैं ज्यादा चेंचरी के लिए हैं तो कि अब पर अब चारब और छोड़ कर एक भी नहीं आना है और यहार दिखो सबसे जादा एक्जाम में full marks लाने का फंडा यह होता है जब आप जैसे मानलो आपको 100 marks का पेपर आता है तो अगर आप 100 marks का पेपर attempt नहीं करोगे तो how can you think के आपके 100 out of 100 आ जाएंगे तो आपको पूरा पेपर attempt करना है no matter what ठीक है चाहें कुछ भी हो पूरा पेपर attempt करना है so I hope आपको यह बात समझ में आ रही होगी thank you so much for watching this video bye bye